कॉन्डम्स मेल्स के लिए ऐसी चीज जो कि उनको S T Is, H I V, pregnancy इन सबसे बचाती है। मोरओवर आप जब शादी से पहले कर रहे होते हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल कर रहे होते हैं या अभी आपको बेबी नहीं चाहिए, उसके लिए कॉन्डम एक बेस्ट हाइजीनिक, सस्ता, बढ़िया मेथड है to avoid pregnancy and to keep you safe. लेकिन आप कॉन्डम का इस्तेमाल कैसे करते हैं, प्रॉपर डेमो के साथ मैं दिखा रही हूँ, और अगर आप इस तरह की गलतियाँ कर रहे हैं तो प्लीज इसे नहीं करेंगे। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं पूरा डेमो करके दिखाने वाली हूँ और वीडियो को पूरा अंत तक देखेंगे। तो यहाँ पे मैंने डेमो के लिए लिया है टेक्सचर कॉन्डम। अ, मैं आपको बताती हूँ आपको यूज कैसे करना है। जब आप यूजली मार्केट जाएँगे तो एक तो डरना नहीं है to buy it, it's absolutely okay to ask for something जो कि आपको सेफ रखता है। और कभी भी कॉन्डम को ना पुराना कॉन्डम यूज नहीं करना है, एक चीज का ध्यान रखो। कई लोग क्या करते हैं ना, पैन की पॉकेट में और अपने लैपटॉप बैग्स में रख लेते हैं। तो जितना पुराना कॉन्डम ना, जितना आपने हीट में रखा है, उतना उसका टूट या ब्रेकेज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इट्स इफेक्टिव कि आप खरीदने ही जा रहे हो और करने ही जा रहे हो तो फ्रेश कॉन्डम्स को यूज करो, और यूज करने से पहले प्लीज एक्सपायरी पढ़ लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। कई लोग हम इतनी जल्दी जल्दी में कर रहे होते हैं कि हम एक्सपायरी नहीं पढ़ते, हमें केमिस्ट की शक्ल देख के लगता है इसने सही दिया होगा, तो प्लीज एक्सपायरी जरूर पढ़ लो। दूसरा, जब आप कॉन्डम को ओपन करोगे तो मैं यहाँ यूज करके आपको प्रॉपरली दिखाती हूँ। So it comes up with this packet, ठीक है। कॉन्डम्स बहुत तरीके के आते हैं और उस पर मैंने डिटेल में बात की है, delay condom, textures condoms, ripped condoms, detail में। यहाँ पे मैंने एक नॉर्मल डिले कॉन्डम यहाँ लिया है, ठीक है। गलतियाँ मेल्स क्या करते हैं, when they open this packet they tear it with their mouth, मुँह से खोलने की कोशिश करते हैं, which is not at all recommended. क्योंकि जब आप इसे मुँह से खोल रहे हो, सबसे पहले तो इसके अंदर जो भी इंग्रेडिएंट है, ऑयल है, जो भी है, वो आपके मुँह में चला जाएगा, which is not at all right. अगर वो फ्लेवर्ड कॉन्डम है तो डेफिनेटली आपके मुँह में चला जाएगा, कोई बात नहीं, बट डेफिनेटली मुँह से मत खोलो, please don't tear it with your, uh, कहीं ना कहीं टीथ के साथ, क्योंकि एक तो आपके टीयर करने में आपको पता नहीं है कि हो सकता है कॉन्डम फट जाए। तो जब भी आप इसे ओपन कर रहे हैं प्लीज टीथ का इस्तेमाल ना कीजिए। ये बिल्कुल ऐसे लिक्विड है, देखो ऊपर नीचे कर रहा है, ठीक है। तो आप इसको आराम से नीचे करिए and try to open it with scissor. बहुत बार आप कमरे में जाएँगे तो सिजर नहीं मिलेगा, तो बेटर ये है कि यहाँ टीयर का ऑप्शन है, वहाँ से फाड़िए, मुँह से ना फाड़िए, okay. And when you take it out, जब आप कॉन्डम को बाहर निकालते हैं, ठीक है, आप देख रहे हैं एक्सपायरी आपने डेफिनेटली चेक करनी है, मैं फिर से बात कर रही हूँ। सेकेंडली, कॉन्डम को आपने तभी यूज करना है जब आप प्रॉपरली इरेक्टेड हो।
ऐसा नहीं है कि आपको इरेक्शन ही नहीं आया और आपने कॉन्डम का इस्तेमाल कर लिया या उसे लगा लिया। जब आप प्रॉपरली इरेक्टेड हैं तभी आपको कॉन्डम को निकालना है और उसे यूज करना है। मोर ओवर इतना तंत्र मंत्र नहीं लगाना है कि मुझे सर्कमसाइज्ड स्किन को पीछे करना है या नहीं करना है। अगर आपको पेनफुल होता है और आपका फ्रेनुलम बहुत छोटा है तो आपको स्किन को पीछे करने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आपको लगता है कि मुझे अच्छा लगता है, मेरा सर्कमसाइज है, तो आप डेफिनेटली स्किन को पीछे करके कॉन्डम को अपना बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। अब अगर मैं बात करूं तो ये जो कॉन्डम है इसको आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ टील है आगे की तरफ, जहां आप मेरी फिंगर देख रहे हैं, this called tail of the condom. इसे हम बोलते हैं एक स्पेशल स्पेस जहां पे आपका स्पर्म कलेक्ट होता है। If I put it like that, ऐसे करके, तो यहाँ पे आपका स्पर्म कलेक्ट होता है। इसके अलावा आप इसे रोल करके इसको आप यहाँ अपने पेनिस पे रखेंगे और उसके बाद आप इसे रोल करके ऊपर की तरफ चढ़ा सकते हैं अपने पेनिस के बिल्कुल अपर लेंथ तक। अगर आप यहाँ अच्छे से इस कॉन्डम को देखो तो इसके अंदर रिब्स हैं, छोटे छोटे डॉट्स दिख रहे होंगे आपको, प्लस यहाँ लेंथ में आपको टेक्सचर्स दिख रहे होंगे और प्लस ये एरिया पे आपको लाइंस दिख रही हैं। तो ये जो रिब्स हैं that is called a ribbed condom. ये रिब्स आपको हेल्प करते हैं प्लेजर को इंक्रीज करने में। मोरओवर जब आप इसको पहनेंगे तो स्किन टू स्किन कॉन्टैक्ट बढ़ जाता है, तो आप रिब्ड कॉन्डम्स को भी यूज कर सकते हैं। लेकिन आप गलतियां कहाँ करते हैं कि जब आप कॉन्डम को यूज करते हैं तो आप अपने टील में प्रेशर नहीं रखते हैं। So once you are putting it, आपको इसे टील से ओपन करना है और फिर धीरे धीरे रोल ऑन करना है। दूसरी बड़ी गलतियां जो लड़के करते हैं वो कहते हैं कॉन्डम मेरे साइज के लिए नहीं है। ऐसा नहीं है। Condom is a very big in size comparatively, तो आपका कोई भी साइज है दैट वर्क्स. अगर आपको लगता है कि मेरा साइज ज्यादा बड़ा है तो भी आप देखें कि जब आप डिस्चार्ज करेंगे तो आपका स्पर्म यहाँ कलेक्ट होगा टू द लोअर एरिया, जिसे हम टील कहते हैं, यहाँ कलेक्ट होगा। तो अगर आपका साइज बड़ा भी है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। मोर ओवर ये आपकी स्किन के साथ बिल्कुल अटैच हो जाता है। अगर आप इसमें अपनी स्किन डाल रहे हैं तो वो ऐसे कनेक्ट हो जाएगा। तो अगर इसका साइज पूरा ऊपर तक नहीं भी जा रहा तो भी इट्स एब्सोल्युटली ओके, क्योंकि कलेक्शन या डिस्चार्ज सिर्फ टील में होने वाला है। अब मैं रिमूवल की बात करती हूँ। जब आप अपने कॉन्डम को रिमूव करें तो प्लीज एकदम से यहाँ से रोल करना शुरू मत कीजिए। Better to touch the tail जहां पे ऑलरेडी डिस्चार्ज होगा, यहां से आपको स्लोली स्लोली इसे हटाना है। सिर्फ रोल करके फेंकने की जरूरत नहीं है क्योंकि स्पिल हो जाता है स्पर्म। अगर आप जबरदस्ती खींच रहे हैं तो हो सकता है वो दीवार पे या कहीं आसपास स्पिल हो जाए, विच इज एब्सोल्युटली अनहाइजीनिक। तो टील से ही आपको अपने स्पर्म को रिमूव करना है। आशा करती हूँ मैं आपको समझा पाई हूँ that how to use a condom. अब अगली बार आप इस तरह की गलतियां ना करें, ताकि डेफिनेटली आप अपनी एक्सपायरी को चेक करें, डेफिनेटली आप चेक करें कि इसमें किसी भी तरीके की ब्रेकेज नहीं है बिफोर इंसर्टिंग। बहुत ज़्यादा ध्यान भी नहीं लगाना है और इग्नोरेंस में भी नहीं जाना है, नहीं तो इस पे पड़े हुए सारे इफेक्ट्स खराब हो जाएंगे। So take care next time, और चैनल पे ज़रूर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए।